हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में मैं आपको jee main 2020 के बारे में थोड़ी टिप्स बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहली टिप है कि आपको हर एक सब्जेक्ट को एक बार फाइनल रिवीजन करना है। तो फिज़िक्स, मैथमेटिक्स और केमिस्ट्री एक बार ऊपर ऊपर से एक फाइनल रिवीजन हर एक सब्जेक्ट का कर देना है। दूसरा पॉइंट है कि जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो रिएक्शंस है उसमें से हर एक रिएक्शन को आपको NCERT में से एवरीडे पढ़ना है और मैथमेटिक्स, फिज़िक्स और फिज़िकल केमिस्ट्री में जो सारे फॉर्मूलाज है उसकी एक शीट बना दो और वो शीट एवरीडे आपको पढ़नी है। फिर टेस्ट के लिए आपके लिए एक बेसिक प्लान, आपको एक बेसिक प्लान बनाना है। तो मोस्टली स्टूडेंट सबसे पहले केमिस्ट्री करते हैं, फिर फिज़िक्स करते हैं, फिर मैथमेटिक्स करते हैं। तो ऐसा एक बेसिक प्लान आपको पहले से बना के रखना है कि आप सबसे पहले मैथमेटिक्स को अटेंड करोगे, फिर केमिस्ट्री को करोगे, फिर फिज़िक्स को करोगे। फिर फोर्थ पॉइंट है कि हर एक सब्जेक्ट को सफिशिएंट टाइम दीजिए। तो आपको पता ही होगा फी फिज़िक्स और मैथमेटिक्स में बहुत देर लगती है, तो उसके लिए सफिशिएंट टाइम आप रखें। फिर जब पेपर स्टार्ट हो तो पूरा पेपर के गो, को गो थ्रू कर देना स्टार्टिंग के पाँच मिनट्स में, और जो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट सेक्शन है उसी से शुरू कीजिए। फिर आपको पता ही होगा कि jee main में फुल मार्क्स लाना तो बहुत ही मुश्किल है, और अगर आपको कोई आंसर नहीं आता तो उसको स्किप कर दीजिए और उसके ऊपर टाइम वेस्ट ना करें। इसलिए आप जो क्वेश्चंस, आपको जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें आप ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सको और आपके ओवरऑल मार्क्स अच्छे आ सके। फिर जो सेवेंथ पॉइंट है वो ऐसा है कि आपको एटलीस्ट दो पेपर्स डे में सॉल्व करना है, और ये जो पेपर आप सॉल्व करते हो वो आपके स्लॉट के टाइम पे कीजिए। तो अभी के जो jee main के दो स्लॉट्स है वो नाइन थर्टी से ट्वेल्व थर्टी पी एम का है, और जो इवनिंग का स्लॉट है वो टू थर्टी से फाइव थर्टी पी एम का है। तो आप ये प्रैक्टिस इस टाइम पे करोगे तो आपकी बॉडी जेई के टाइमिंग से यूज टू हो जाएगी। फिर आपने जो पेपर सॉल्व किया है उसके बाद आपको अपने पेपर को एनालाइज करना है, खुद को एनालाइज करना है, और जो क्वेश्चंस आपने रॉन्ग किए हैं उसको वापस सॉल्व करना है। फिर जो ऑनलाइन पेपर्स आप सॉल्व करोगे उसको मास्क के साथ पहन के आपको सॉल्व करना है, ताकि आप जब jee main की एग्ज़ाम देने जाए तो वहाँ मास्क पहन के आपको अनकंफर्टेबल फील ना हो। फिर टेंथ पॉइंट है कि एवरीडे एक नोट्स पढ़ने के लिए आपको वो नोट्स एक स्टिकी पेज, स्टिकी नोट पे लिखना है या एक पेपर पे लिखना है और अपने वॉल पे चिपका देना है, ताकि आप उसको बार-बार देखो और आप उसको याद कर सकते हो। और लास्ट पॉइंट है कि एंडिंग में टेन से फिफ्टीन मिनट सेव कर देना, ताकि आप अपने आंसर्स को चेक कर सकते हो, और जो आंसर्स को क्लिक करना होता है उसमें कोई गलती मत करना, उसमें कभी-कभी गलती हो जाती है और उसमें आपके मार्क्स चले जाते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।